देखे कितनी अच्छी रेश्टोनेर स्टाइल मेथी मटर मलाई बनके तयार हुई है देखे रेश्टोनेर स्टाइल की बनी है तो इसे जरू ट्राइ कीजिए हलो दोस्तो स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर मैं अनीता जेन आज रेश्टोने रिष्टाइल मेथी मटर मलाई सबजी बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए मैंने लिए एक कप मेथी इसे मैंने धोके साप कर लिए और इसके डंटल अठा लिए इसे मैंने कप से ना पाय तो अच्छे तर दवा-दवा के भरके मैंने एक कप मेथी ले लिए दो प्याज, वनफोर्थ कप काजू आदा कप मटर, यह मैंने मटर उबाल लिए है आदा कप क्रीम, यह फ्रेस क्रीम है आप दूद के उपर की मलाई भी ले सकते हो और थोड़ा सा दूद इसमें डाल के फैट के तयार कर सकते हो दो हरी मिर्ची, लसन 6-7 कली लसन की है अधरक का टुकड़ा, आदा चमच गरम मसाला, आदा चमच नमक, आदा चमच चीनी, दो चमच देसी गी अब सबसे पहले हम मेथी को उबाले है पानी जब अच्छी तरह उबाल आ जाए पानी में, तभी हमें मेथी डालनी है पानी इतना ले कि मेथी हमारी दूब जाए बस इसे दो मिनिटी पकाएंगे, ज्यादा नहीं अब इसे फ़र दूबो देंगे, और दो मिनिट के लिए पकने देंगे जब तक मेथी सीज रही है, तब तक हम एक पैन में आदी चमज गी डालेंगे गी को गरम होने देंगे, गी गरम हो गया है, अब इसमें प्याज डाल देंगे लसन, अग्रत, हरी मिर्ची और काजू, और इन सब को मिक्स कर लेंगे अब प्याज को ट्रांस्पेरेंट होने तक पका लेंगे ये सबी चीज पक गई है, प्याज भी देखो अलग-अलग हो गया है अब गैस बंद कर देते हैं, और इसे ठंडा होने देंगे मेथी को भी दो मिनिट हो गए हैं मेथी पक गई है गैस बंद कर देते हैं और इसका पानी निकाल लेंगे यह मेथी में से मैंने पानी निकाल लिया है अब इसे भारी चोप कर लेंगे यह सभी चीज थंडी हो गई है अब इसे मजार में डाल देंगे और पीस लेंगे अब इसे बेना पानी डाले हुए पीस लेंगे यह अच्छे से नहीं पिसी इसमें दो टेबल स्पून करेवन पानी डाल देंगे और इसे वापिस पीस लेंगे यह सबी चैज अच्छे से पिस गई है यह Fine Pest बनके तयार हो गया है अब पैन में जो गी है तो डाल देंगे गी को गरम होने देंगे गी गरम हो गया है अब Gleich przypadku कर देंगे और यह काजु का पेंश्ट डाल देंगे काजु प्याच लश्चन अद्रुक अब इसे मिक्स कर लेंगे और दो मिनिट के लिए पकाएंगे दो मिनिट हो गए हैं अब इसे मेथी डाल देंगे और मतर डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे अब जार में थोड़ा सा पानी डाला है आदा कप करीवन पानी डाला है इसे डाल देंगे गैस को फुल कर देंगे और मिक्स कर लेंगे पहले अब इसमें उबाल आगया है आदी चमस चीनी डालेंगे आप चीनी ओप्शनल है आप चावों तो डालो नहीं तो रहने दो गरम मसाला डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे यह सबी चीज अच्छे से पक गई है अब इसमें क्रीम डाल देंगे और साथ में नमक डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे आपको ग्रेवी जितनी पतली रखनी है उतनी आप रख सकते हो आप इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ कर सकते हो क्योंकि ठंडी होने के बाद यह थोड़ी गाड़ी हो जाती है अब क्रिम डालने के बाद हमें बस एक मिनिट के लिए पकाना है ज्यादा नहीं एक मिनिट हो गए है यह पक गई है गैस बंद कर देते हैं और इसे बाउल में निकाल लेंगे यह हमारे रेस्टोरन स्टाइल मेथी मटर मलाई बनके तयार हो गई है अब इसे आप भी ट्राइ कीजिए अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आए तो लाइक एंसेर जरूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू